इस लेक्चर में World Book and Copyright Day के बारे में डिस्कस करेंगे। इसको World Book Day के नाम से भी जानते हैं या फिर World Book and Copyright Day के नाम से जानते हैं। हर साल 23 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है World Book Day को। इसका मेन मकसद यानी कि ऑब्जेक्टिव, टारगेट, लक्ष्य क्या होता है, रीडिंग बुक का बेनिफिट क्या होता है, बुक पढ़ने का बेनिफिट क्या होता है, इसके बारे में लोगों में अवेयरनेस फैलाई जाती है, जागरूक किया जाता है इसके बारे में। इसका मेन मकसद तो है लोगों को अवेयर करना, रीडिंग बुक की क्या अहमियत है, लेकिन और भी कई सारे लक्ष्य हैं और इसको सेलिब्रेट कौन करता है ये आपको पता होना चाहिए। इस डे को, World Book Day को यूनेस्को द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड लेवल पे। देखो यूनेस्को के बारे में आपको पता होना चाहिए, यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज एजेंसी है और यूनेस्को जो भी ये काम करता है, बहुत सारे इसके ऐसे और इसके बहुत सारे प्रोग्राम हैं जो चला रखे हैं वर्ल्ड लेवल पे। इसके बारे में यूपीएससी हर साल लगभग एक क्वेश्चन पूछता है, जैसे पिछले साल पूछ लिया इंटरनेशनल लैंग्वेज के बारे में। इंटरनेशनल लैंग्वेज किसने रिकॉग्नाइज की थी, मतलब इंटर इंटरनेशनल नहीं, आप बोल सकते हो इंटरनेशनल जो मदर लैंग्वेज है, इसका जो किसने ये रिकॉग्नाइज किया था, यूनेस्को ने। किसके कहने पे, बांग्लादेश के कहने पे, बांग्लादेश ने रिकमेंडेशन दिया था, उसके कहने पे इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज ये रिकॉग्नाइज किया था यूनेस्को ने। तो यूनेस्को बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्था है, इसके बारे में आपको पता ही होना चाहिए जो भी ये प्रोग्राम वगैरह या कुछ भी चलाती है। तो यूनेस्को इसको सेलिब्रेट करती है World Book Day को, और, और भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है जो बुक वगैरह के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन फैलाती हैं, तो उनके साथ मिलकर यूनेस्को इसको सेलिब्रेट करती है। पूरे वर्ल्ड लेवल पे जो ऑथर हैं, जो बुक लिखते हैं, लेखक हैं, उनको सम्मान देने के लिए और उनकी बुक को सम्मान देने के लिए और लोगों के अमंग यानी कि लोगों में आर्ट ऑफ रीडिंग को प्रमोट करना, यानी कि पढ़ने को, पढ़ाई को प्रमोट करना, इसका मेन मकसद है World Book Day के। 2022 में जो World Book कैपिटल रिकॉग्नाइज की है, देखो हर साल ये कैपिटल रिकॉग्नाइज करती है जिसको कहती है World Book Day, UNESCO recognise करती है। मैक्सिकन सिटी है एक, मैक्सिको देश आपको पता है कहाँ पे है, ये वर्ल्ड मैप देख रहे हो आप, ये अमेरिका के पास है मैक्सिको। इसकी एक सिटी है जिसका नाम है ग्वाडालाजारा, इस सिटी को रिकॉग्नाइज किया है 2022 की World Book कैपिटल। और 2021 की World Book कैपिटल कौन थी, ये जॉर्जिया एक कंट्री है, वहां पे एक सिटी है ये तिब्लिसी, इसको रिकॉग्नाइज किया था। जॉर्जिया कहाँ पे, ये एशियन कंट्री है, रसिया के पास है। देखो ये जॉर्जिया, इसमें ये सिटी है, इसको रिकॉग्नाइज किया था 2021 में World Book कैपिटल। और 2022 की थीम क्या है, read so you never feel low. आप पढ़ो ताकि आप लो फील ना करो, किसी से कम महसूस ना करो, इसलिए पढ़ो। Read so you never feel low, क्योंकि बुक से भाई साहब बहुत सारी जानकारी मिलती है।
तो ये जो डे चूज किया था ट्वेंटी थर्ड अप्रैल यूनेस्को ने, तो इस दिन को ही क्यों चूज किया था, क्यों अपनाया था ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को ही कि इस दिन ही World Book Day हम सेलिब्रेट करेंगे हर साल। यूनेस्को ने जो डे अपनाया था ट्वेंटी थर्ड अप्रैल इसलिए अपनाया था क्योंकि बहुत सारे वर्ल्ड लेवल के भाई साहब राइटर हैं जो बहुत ही फेमस हैं, उनका, उनके रिकॉग्निशन में इसको अपनाया था डे को ट्राइब्यूट देने के लिए, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए। जैसे विलियम शेक्सपियर हैं, माइगुल से, ये सेर्वावेंटिस हैं, इंका गार्सिलोसो डी ला वेगा, ये राइटर थे, इस दिन मरे थे भाई साहब, ये डेड हो गए थे, यानी कि डेथ हुई थी इस दिन ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को, इसलिए इनको ट्राइब्यूट देने के लिए, श्रद्धांजलि देने के लिए ये ट्वेंटी थर्ड अप्रैल अपनाया World Book Day के लिए, और इसी दिन सेलिब्रेट किया जाता है हर साल World Book Day.